Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज है दिन सैटरडे का और तारीख है नौ दिसंबर। तो सुबह सुबह का टाइम है और इस वक्त अभी लगभग आठ बज गए हैं, सवा आठ के आसपास हो रहे होंगे। और मैं आराम से चाय पीने के लिए बैठी हूँ क्योंकि अभी अभी मैंने अन्या को स्कूल भेजा है और बस अन्या को छोड़ कर के आई थी, तो बस अपनी चाय पी आराम से बैठ कर के और फिर होती है मेरे सारे घर के कामों की शुरुआत। तो यहाँ पर मैं आ चुकी थी। थोड़ी सी सब्ज़ियाँ मैं कल लेकर के आई थी शाम को, जो कि बहुत थोड़ी सी थी सब्ज़ियाँ और फ्रूट्स था, तो एक ही पॉलीथीन में रखा हुआ था। तो बस इन सारे सामान को जगह पे रखेंगे जो जहाँ पे रहता है। तो वही यहाँ पे मैं फ्रूट्स इसी में रख दूँगी, ऊपर वाले ये जो सब्ज़ी का स्टैंड है ना, इसके ऊपर वाले सेल्फ में मैं फ्रूट्स रख दूँगी। और इसमें कुछ टमाटर मैं रख दी थी, बाहर ही रख दी थी। तो मुझे लगा था कि ये चल जाएंगे, लेकिन ये ना काफ़ी ज़्यादा गले गले से हो गए थे, मतलब बहुत ज़्यादा वो पके हुए से हो गए थे। तो इनको मैं पॉलीथीन में डाल करके और फिर फ्रिज में रख दूँगी। और बस यही सारी सब्जियों को ना तोड़ छाँट करके सब्जियों को डंठल वगैरह अलग कर दूँगी गोभी के, और सबको रख दूँगी फ्रिज में। तो सुबह सुबह घर काफ़ी ज़्यादा फैल जाता है, कितना भी इसको हम संभाल करके रखें और सारी चीज़ें अरेंज करके कितना भी रखें, लेकिन सुबह का जो टाइम है ना, उस टाइम पे घर की जितनी भी चीज़ें हैं सब कुछ मतलब बिखरा ही मिलता है। और फिर आप देखे ही हैं यहाँ पर जूते चप्पल जो रह, रहते हैं मेरे घर के ना, जितने भी रहते हैं, तो वो सारे फैल चुके थे, तो उन सभी को अरेंज कर दिया मैंने। और बस आ चुकी हूँ मैं बाहर वाले रूम में। और यहाँ की कारपेट जो मैं पहले बिछा करके रखी थी ना, उसको मैंने निकाल लिया है धुलने के लिए। कल ही निकाली थी क्योंकि कल धूप निकली थी ना, तो उसको मैंने धुल दिया था। और यहाँ पर बिछा दी है मैंने दूसरी कारपेट। तो ये वाली कारपेट ना जो मैं उस दिन निकाली थी उसके साथ में ही, इसको चूहा भी बहुत ज़्यादा काट लिया है, मतलब थोड़ी सी ख़राब कर दिया है चूहा। लेकिन फिर भी अभी यहाँ पर जितनी भी जगह है इस पे ये इसका काम हो जाएगा, मतलब इतनी बड़ी है ये कि इतनी जगह पे आ जाएगा आराम से।
तो मैं सबसे पहला काम यही करूँगी। तो सुबह मैंने ना झाड़ू लगा लिया है पूरे घर में अच्छे से। इसके बाद मैं ये कारपेट को बिछा रही हूँ और कारपेट ना थोड़ा सा चेंज कर दो तो लुक अच्छा लगता है, क्योंकि थोड़ा चेंज हो जाता है ना तो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो फ़िलहाल ये भी ज़रूरी काम ही था मेरा, जो कि हो चुका है। और उस वाले रूम को अरेंज करके और फिर आ जाते हैं बेडरूम में। और यहाँ का जो सामान है वो तो बच्चे यहाँ पे पढ़ाई करते हैं ना स्टडी टेबल पे, तो बुक्स वगैरह अपने ऐसे ही रख दिए हैं। तो आरुष की तबीयत ठीक नहीं है ना, इस वजह से जितने भी बुक्स कॉपीज़ जो भी है ना तो वो ऐसे ही रख देते हैं, पढ़ाई करते हैं और फिर ऐसे ही रख देते हैं। तो सारे कपड़े स्वेटर्स वगैरह सब मैंने जगह पे रखा हुआ है। और फिर यहाँ के बुक्स वगैरह सब कुछ अरेंज करके ये टेबल जो है उसको खाली कर दिया है। और यहाँ के जो बेड बेड पे आप देख रहे होंगे ना, बहुत सारा ब्लैंकेट है, इसको समेटूंगी। और साइड में अभी आरुष सो रहे थे। तो आरुष आज बहुत देर तक सोए हैं। कल रात में उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। जो फीवर है ना वो रात में ही अक्सर ज़्यादा आता है, दिन भर तो ठीक रहता है लेकिन रात में ही फीवर बहुत ज़्यादा आ जाता है और जल्दी जल्दी भी आ जाता है। तो वही रात में सो नहीं पाए थे, तो सुबह अभी देर तक वो सो रहे थे। तो वही मैं उठा रही थी कि उठ जाओ और उठ कर के ना थोड़ी सी धूप ले लो सुबह सुबह की, क्योंकि ठंड के मौसम में धूप लेना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वही मैं उनको उठाई थी कि उठ जाओ, और क्योंकि इतना टाइम से उठ जाओ तो फिर नाश्ता वगैरह कर लो तो मैं दवाई दे दूँ। तो आरुष को भी उठा दिया मैंने और भेज दिया है बाहर बालकनी में। बालकनी में बहुत थोड़ी सी धूप आती है, बहुत ज़्यादा नहीं आती लेकिन थोड़ी देर के लिए आती है। तो वहीं पे बैठा दिया है मैंने। और फिर मैं आ गई थी किचन में। तो बर्तन जितने भी रखे हुए थे ना, तो इनको मैं पहले ही निकाल करके गई थी बाहर यहाँ पे रख करके, और किचन प्लेटफॉर्म वगैरह साफ़ करके और फिर सारे बर्तनों को मैं साफ़ कर लूँगी। तो आज वैसे बर्तन बहुत ज़्यादा नहीं थे, बहुत थोड़े से ही थे, तो इनको मैंने साफ़ कर लिया है। और इसके बाद ना फिर मैंने देखा कि यहाँ पर ये जो बालकनी का फ़र्श है इस पे बहुत ज़्यादा चिकनाई लग गई है, जो ग्रीन कलर की होती है ना, काफ़ी ज़्यादा स्लीप करता है इस पर पैर। तो बस इसी को मुझे साफ़ करना है। और ये बारिश के टाइम पे तो बहुत जल्दी ही गंदा होता है। ये जो चिकनाई है ना, काई जिसको बोलते हैं, तो बहुत जल्दी लगती है। लेकिन अभी इस मौसम में इतना जल्दी नहीं लगता है, लेकिन बारिश अभी अभी हुई है, इस वजह से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे गंदा लग रहा था। तो वही मैंने सोचा कि मैं इसको हाथ के हाथ साफ़ कर दूँ, क्योंकि अब जो है बारिश बंद हो चुकी है और अब नहीं लगता कि शायद बारिश होगी, तो इसलिए मैं साफ़ कर रही हूँ। और बस मैंने ऐसे ही जो सर्फ एक्सेल होता है ना उसको डाल दिया है थोड़ा सा, और फिर पुराना ब्रश ले कर के फिर मैं यहाँ पे साफ़ कर दे रही हूँ।
तो बहुत ज़्यादा मेहनत तो नहीं लगती, लेकिन हाँ थोड़ा सा मेहनत तो लगती ही है। कोई भी अगर आप साफ़ सफाई करते हो तो थोड़ा सा मेहनत, थोड़ा सा टाइम तो लगता ही है। तो बस मैं लग गई हूँ बालकनी को चमकाने में। और आज जब से धूप निकली है ना, तब से ठंड काफ़ी ज़्यादा लग रही है, क्योंकि जैसे बारिश के बाद जब धूप निकलती है ना, उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा मौसम ठंडा हो जाता है। तो यहाँ पर इस बालकनी में धूप भी नहीं लगती है, क्योंकि ये बैक साइड में है, तो इधर में धूप बिल्कुल भी नहीं आता ठंड के मौसम में। लेकिन जब गर्मी का मौसम आता है ना, उस टाइम पे आ जाती है, पता नहीं चलता कैसे। लेकिन ना ठंड के टाइम पे यहाँ पे धूप बिल्कुल नहीं आती। तो ये भी वजह है कि यहाँ पे चिकनाई काफ़ी ज़्यादा लग जाती है। और जब मैं ये काम कर रही थी ना, तो मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी। तो फिर मैं चली गई थी थोड़ी देर बैठने के लिए, आरुष के पास मैं बैठी हुई थी। और इसके बाद फिर मैं आ गई थी पराठे सेकने के लिए। ये मेथी का पराठा जो कि कल मैं बनाई थी मेथी का पराठा, इसमें से थोड़ा सा मेथी बचा हुआ था, तो यही मैंने अन्या को भी टिफ़िन में दिया था और आरुष को ब्रश वगैरह करवा दिया था। और फिर उसको बोले कि क्या खाओगे, तो आरुष का ना मन था मेथी के पराठे खाने का, तो वही मैं आ गई थी सेकने के लिए कि टाइम से आरुष को जो है नाश्ता करवा करके और फिर मैं दवा दे देती हूँ। तो अभी फीवर तो नहीं था, लेकिन फिर भी टाइम से जो है दवाई वगैरह दे दूँ तो फिर मैं टेंशन फ्री हो जाऊँगी। तो सारे पराठे मैं सेक लूँगी और पराठे ना केचप के साथ ही बच्चों को दे दिया है मैंने, चटनी वगैरह नहीं बनाई है, क्योंकि जब बच्चों से पूछो तो उनको चटनी इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है, मतलब तीखी लगती है ऐसा बोलते हैं। तो बच्चे जो हैं केचप के साथ ही खा लेंगे। तो अन्या भी यही आज लेकर के गई टिफ़िन में, टोमेटो केचप के साथ मेथी के पराठे, और मैं भी इसी में अपने साथ ही बना लूँगी। जैसे आरुष के लिए बनाऊँगी ना तो आरुष वैसे भी ज़्यादा नहीं खाएंगे, उनको एक ही बड़ी मुश्किल से खा पाए थे। तो भूख इतनी ज़्यादा उनको लग नहीं रही है, लेकिन फिर भी दवा वगैरह खाना होता है ना तो ज़बरदस्ती खिलाना पड़ता है। तो चलिए अब यहाँ पे मेथी के पराठे जो मैं सेंक लूँगी और अपने लिए भी लगातार सेंक लूँगी। तो फिर साथ के साथ मैं सेक के रख दूँगी, बाद में जब मुझे खाना होगा तो मैं खा लूँगी, क्योंकि बार बार फिर ये काम करने में झंझट लगता है। तो देखिए मेथी के पराठे जो है बन कर के तैयार हो गए हैं, मैंने रख लिए हैं बना करके। और इसके बाद फिर मैं चली जाती हूँ नहाने के लिए। और जब तक मैं आई ना तब तक बालकनी का धूप चला गया था, तो काफ़ी ज़्यादा ठंड भी लग रही थी मुझे। हेयर वॉश किए थे मैंने, क्योंकि वॉशरूम वगैरह क्लीन करना था, तो वॉशरूम क्लीन करने के बाद ना हेयर वॉश करना होता है। तो फिर वही मैं आई तो देखी धूप चला गया था एकदम से, बिल्कुल भी नहीं था। और फिर यहीं पे मैं बैठ कर के थोड़ा सा अपना बाल वाल सुखाऊंगी और थोड़ा सा रेडी हो जाती हूँ।
और ये जो बेडशीट है ना, आप सब इसके लिए बहुत सारे कमेंट किए थे कि ग्रीन वाली बेडशीट ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो सच में ग्रीन वाली जो बेडशीट है ना, वो बहुत अच्छी लगी, बच्चों को भी बहुत अच्छी लगी। तो उस दिन फिर मैं जब इसको बिछाई थी तो बच्चे बोले मम्मा रहने दीजिए, आप इसको ऐसे ही बिछे रहने दीजिए। तो मैं फिर इसको ऐसे ही रहने दी क्योंकि ये धुली नहीं थी। जैसे न्यू कपड़ा होता है ना, तो उसको जब हम एक बार वॉश कर देते हैं तो अच्छा रहता है, लेकिन बच्चे इसको निकालने नहीं दिए क्योंकि उनको भी बहुत अच्छी लगी। और सच में ये बहुत अच्छी ही बेडशीट है। तो चलिए अब यहाँ पर थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र वगैरह लगा लेंगे क्योंकि और अभी हो गया है दोपहर का टाइम, लगभग ढाई से तीन के आसपास का हो रहा होगा। और इस टाइम तक अन्या भी आ चुकी थी, बैठी थी यहीं पर टीवी देख रही थी अन्या। हमारा दोपहर का खाना हो चुका था। इसके बाद मैं आरुष को दवा खिला रही थी और आरुष ना दवा बिल्कुल भी नहीं खाते, उनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता दवा खाना। कुछ बच्चे होते हैं ना जिनको दवाई खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि खा लेते हैं आराम से। जैसे कि अन्या है ना, तो अन्या को इतना दिक्कत नहीं होती, वो आराम से दवा खा लेती है, लेकिन आरुष को थोड़ा सा दिक्कत होती है, मतलब वो बहुत ज़्यादा डरते हैं दवाई खाने से। तो वही मैं बैठ करके यहाँ पे और एक एक करके दवा खिला रही थी क्योंकि दवा का जो है टाइम हो गया था। और वही मैं देख रही थी, पूछ रही थी कि फीवर तो नहीं है, कैसा लग रहा है। तो बस थोड़ा सा बच्चों के पास टाइम बिता रही हूँ। और दोपहर में जब बच्चे स्कूल से आते हैं ना, तो इस टाइम पे मैं बच्चों के पास बैठती हूँ और उनसे बहुत सारी बातें करती हूँ। और पहले से अब काफ़ी आराम है आरुष की तबीयत में। पहले तो दो तीन दिन बहुत ज़्यादा दिक्कत थी, मतलब फीवर लगातार आ रहा था, बहुत तेज़ वाला आ रहा था, लेकिन अभी ठीक है इनका। तो मैं स्कूल भी नहीं भेज रही थी इस टाइम पे, क्योंकि फ़ीवर हो या ना हो, मतलब फ़ीवर नहीं है ना तो, तो भी मैं स्कूल नहीं भेज रही थी, क्योंकि फिर वीकनेस होती है स्कूल में लेटने का, जैसे होता है कभी मन किया तो स्कूल में फिर प्रॉब्लम हो जाती है, तो इसलिए मैं स्कूल नहीं भेज रही हूँ। और बस अन्या के बालों में थोड़ा सा मैं ऑयलिंग कर दूँगी। और ये वही वाला ऑयल है जो मैंने रेडी किया था, खुद के लिए बनाया था, प्याज वाला। तो ये ना मैं अन्या के बालों में भी यूज़ कर देती हूँ, मतलब अन्या को भी लगा देती हूँ। तो काफ़ी अच्छा है ऑयल, घर का बना हुआ है। और आज सैटरडे है ना, तो जैसे कल संडे होगा तो कल इनके बालों में शैम्पू होगा, तो इसलिए मैं आज ही बालों में ऑयल लगा देती हूँ, क्योंकि रोज़ जब स्कूल जाते हैं ना तो रोज़ बच्चों का क्या है ना कि वो बालों में ऑयल लगा कर के नहीं जाना पसंद करते, तो इसलिए मैं आज लगा रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस व्लॉग को मैं यहीं पर एंड करूँगी। I hope आप सभी को पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.